Hello student, I am Doctor Paramita Basu from Key Art and Design. क्या आपको डिजाइन करना है, स्पेशली fashion design? तो आपको एक जगह बहुत इंपॉर्टेंट है जहां पर आप fashion design या फैशन रिलेटेड या और भी डिजाइन रिलेटेड कोर्स कर सकते हैं, वो है NIFT. NIFT जो है वो नाइनटीन एटी सिक्स में दिल्ली में ओपन हुआ था। एफ I T जो न्यूयॉर्क में है वो आके NIFT गवर्नमेंट के साथ मिलके दिल्ली हौज़ खास में NIFT खोला था। उसके बाद थ्री इयर्स का डिप्लोमा कोर्स था जिसमें fashion design और fashion design से रिलेटेड और भी कुछ जो कोर्सेज होते हैं वो सिखाना स्टार्ट हुआ था। ये बेसिकली एक सेमी गवर्नमेंट टाइप का कॉलेज खोला था। पहले तो ये प्राइवेट था, उसके बाद वो सेमी गवर्नमेंट बना एंड वो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर आ गया। तो after two thousand six NIFT statutory हो गया और इसके बाद वो डिग्री कोर्स देने लगा, four years degree. So B Des, B F Tech, two years masters degree and P H D, ये सारी चीजें NIFT देने लगा। इसके अलावा भी जो सर्टिफिकेट कोर्स होते हैं, कंटिन्यूएशन प्रोग्राम कोर्स, वो भी NIFT देता है। तो जो सी ई प्रोग्राम भी NIFT ऑफर करता है वो एक सर्टिफिकेट कोर्स है जो इवनिंग कोर्स है और वो भी NIFT देता है। उसमें बहुत सारे प्रोग्राम्स है, तो आप अगर चाहते हैं तो वो भी आप एक साल के लिए कर सकते हैं। अगर आपको और भी जानना है तो आप पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, तभी आपको सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी। किसी भी स्टूडेंट को अगर चाहते हैं कि वो NIFT के entrance exam के लिए प्रिपेयर करे तो वो हमारी जो कोचिंग क्लासेस हैं ऑनलाइन ऑफलाइन वो ज्वाइन कर सकता है। अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप हमारे मोबाइल नंबर जो मैं दिया हुआ है उसमें आप WhatsApp मैसेज कर सकते हैं। WhatsApp मैसेज में अपना नाम और अपना स्टेट लिखना ना भूलिएगा। और अगर आपको कोचिंग चाहिए, काउंसलिंग चाहिए तो आप हमारे WhatsApp में लिख सकते हो, मैं आपको सारा कुछ प्रोवाइड करूंगी। आगे चलते हैं, NIFT में कितने सेंटर हैं। मुझे अब तो ऐसा लगने लगा है कि कुछ दिन बाद NIFT ना हर एक जगह में एक सेंटर होगा, हर एक इंडिया के हर एक स्टेट में या हर एक सिटी में एक सेंटर हो जाएगा, क्योंकि अभी तक तो नाइनटीन सेंटर हो चुके हैं और मे बी इस साल पच्चीस तक और एक सेंटर खुल जाएगा, जो मुझे लग रहा है वो पाइपलाइन में है। अब बताते हैं नाइनटीन सेंटर्स कितने हैं। सबसे पहले तो ऑफकोर्स दिल्ली में सेंटर खुला था जो हौज़ खास में है। तो उसके बाद मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद, कोलकाता, बैंगलोर, रायबरेली, भोपाल, कन्नूर, शिलोंग, पटना, कांगड़ा, भुवनेश्वर, जोधपुर, श्रीनगर, पंचकुला, दमन एंड दीव और लास्ट वाला अभी खुला है जो वाराणसी यू पी में है। सो, इसके बाद भी ऑफकोर्स खुलेगा नेक्स्ट ईयर, पता नहीं कहाँ खुलेगा। चलिए आगे चलते हैं। इसके बाद अगर आपको और जानकारी चाहिए तो क्या चाहिए, वो है कि एंट्रेंस प्रिपरेशन कैसा होता है NIFT का। सो जनरली NIFT का जो एग्जाम है वो फरवरी के फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में होता है, क्या कभी कभी दिसंबर के लास्ट वीक में भी हो सकता है। और जो फॉर्म्स है वो फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में निकल जाते हैं और आपके पास टाइम होता है वन मंथ का पूरा, आप फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने के टाइम पे भी आपको हम लोग बहुत हेल्प करते हैं फॉर्म फिलिंग का वीडियो डाल के, तो आप फॉर्म भरने के टाइम पे अगर कोई प्रॉब्लम आता है तो भी आप मुझे WhatsApp मैसेज कीजिएगा, तो हम आपको हेल्प करेंगे। उसके अलावा जो एग्जाम का पैटर्न क्या है, बेसिकली NIFT में दो टाइम एग्जाम होता है। फर्स्ट एग्जाम में दो पेपर आते हैं, एक कैट का पेपर और दूसरा गैट का पेपर। कैट का पेपर क्या है? कैट का फुल फॉर्म है क्रिएटिव एबिलिटी टेस्ट। इसमें ड्राइंग का टेस्ट होता है। इसमें ज्यादातर तीन क्वेश्चंस आते हैं, अलग अलग टाइप के एग्जाम होते हैं, जिसमें पर्सपेक्टिव का एग्जाम हो सकता है, कम्युनिकेशन डिजाइन टाइप का एग्जाम होता है जैसे पोस्टर, लोगो मेकिंग, या आपको कॉम्पोजिशन, इलस्ट्रेशन, स्टोरी बोर्ड, इस तरह के आपके क्वेश्चंस आ सकते हैं तीनों में। उसके बाद जो गैट का पेपर होता है उसके अंदर आपको मैथ्स, लॉजिकल रीजनिंग, इंग्लिश और जनरल नॉलेज का एग्जाम होता है। ये एक ही दिन में दोनों पेपर होते हैं, फर्स्ट हाफ सेकेंड हाफ ऐसे करके। इसके बाद आपका जो रिजल्ट है फर्स्ट एग्जाम का वो मार्च में आता है। मार्च में आने के बाद आपको दस पंद्रह दिन का टाइम मिलता है और उसके बाद आपका सिचुएशन टेस्ट का एग्जाम होता है। What is situation test, अभी बताती हूँ। सिचुएशन टेस्ट में आपका क्राफ्ट का एग्जाम होता है, जिसमें आप अपने हाथ से एक मॉडल बनाते हो, जो उन लोग क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, उस मॉडल को आपको डिस्क्राइब भी करना होता है हंड्रेड वर्ड्स में, एंड then आपको उस मॉडल में नीटनेस एवरीथिंग करके उसी मॉडल के हिसाब से जब आप एग्जाम करके आती हो फिर वो आपका मार्क्स मिलता है। फिर ये तीनों मार्क्स को जोड़ने के बाद आपका जो एक रैंक आता है NIFT के तरफ से। ज्यादातर जो मार्क्स होता है वो कैट का मार्क्स सबसे ज्यादा होता है, उसके बाद गैट का मार्क्स, उसके बाद आपका सिचुएशन टेस्ट। सो तीनों मिला के ही आपको ये वाला जो रैंक है वो आता है। तो तीनों ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना। एक नंबर से भी आपका रैंक शायद दस पंद्रह ऊपर नीचे हो सकता है, आधे नंबर से भी। तो इस वजह से तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो तीनों फील्ड में ही आपको बहुत अच्छे तरह से प्रिपरेशन की जरूरत है। सो प्रिपरेशन करने के लिए हमारे ऑनलाइन ऑफलाइन क्लासेस हैं, आप हमारे को ज्वाइन कर सकते हैं प्रिपेयर करने के लिए। एंड आपको ज्वाइन करना है तो आप नीचे लिखे हुए जो नंबर है उसमें से WhatsApp मैसेज करना है और मैं आपको सारे इंफॉर्मेशन दे दूंगी। तो अब आते हैं कि कोर्सेज कौन से कौन से हैं। तो पहले हम बैचलर डिग्री का कोर्स के बारे में बताते हैं, जो अंडर ग्रेजुएशन भी बोलते हैं। तो वो है दो कोर्स, एक है बीडेस और दूसरा है बीएफ टेक। बीडेस में बहुत सारे ऑप्शंस हैं। सो ऑप्शंस ये नहीं है कि आपने अभी ऑप्शन लिखा तो आपको वही मिलेगा। ऑफ कोर्स जब काउंसलिंग के टाइम पे ही ऑप्शन आपको मिलता है according to your rank. So options बता दे रही हूँ, fashion design, leather design, accessory design, textile design, knitwear design, fashion communication. Last जो है वो है बीएफ टेक। बीएफ टेक को अप्रैल प्रोडक्शन भी कहते हैं और ये बेसिकली जो कोर्स है वो वो स्टूडेंट्स ही ज्वाइन कर सकता है जिसके पास साइंस है, फिजिक्स और मैथ्स दोनों होना चाहिए, तभी आप ये बीएफ टेक ज्वाइन कर सकते हैं। इस साल से दो हज़ार तेईस का जो बैच था उस टाइम पे NIFT वालों ने एक ओपन किया था कि आप बीएफ टेक का एग्जाम के साथ बीडेस का एग्जाम भी दे सकते हैं, दोनों एग्जाम एक साथ और दोनों का ही रिजल्ट आएगा और उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कहाँ ज्वाइन करना है, या आप दोनों में ही ऑप्शन में अपने सीट अगर रैंक है तो उसके हिसाब से आप अपना प्रेफरेंस लिस्ट बना सकते हैं और आपको कहीं पे भी अगर मिल रहा है तो आप उसमें एडमिशन ले सकते हो। सो, ये एक बेसिकली ऑप्शन दिया है, बट ऑफ कोर्स जो साइंस स्टूडेंट्स है जिनके पास फिजिक्स मैथ्स है वो ही बीएफ टेक के एग्जाम में पार्ट ले सकता है। अगर आपके पास साइंस नहीं है और स्पेसिफिकली फिजिक्स और मैथ्स नहीं है तो आपने अगर एग्जाम भी दे दिया तो भी आपका एडमिशन नहीं होगा। जैसे ही आप ऑफकोर्स डॉक्यूमेंट जमा करोगे तो आप रिजेक्ट हो जाओगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको समझ के ही फॉर्म भरना है। फॉर्म भरने के टाइम पे ये सारी चीजें ध्यान रखनी है कि बीएफ टेक टिक मत कर देना बीडेस की जगह, तो बहुत सारा गड़बड़ हो जाता है। मेरे एक स्टूडेंट के साथ हो चुका है, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि वो बिल्कुल ही गड़बड़ कर दिया, उसने बीडेस के जगह बीएफ टेक टिक कर दिया था और एग्जाम में जाने के बाद पता चला कि उसने बीएफ टेक का फॉर्म भरा है, तो फिर बहुत प्रॉब्लम हो गई थी, तो उसका उस, वो साल बर्बाद हो गया था। तो जब आप फॉर्म भरते हो तो बहुत ध्यान से फॉर्म भरना चाहिए, क्योंकि ये वाली गलती आगे आप नहीं दोहराओ। अब आते हैं मास्टर्स के कोर्स के लिए। मास्टर्स में बेसिकली तीन कोर्स है, M F tech, M M F M and M Des.
एमडेस जो कोर्स है वो बेसिकली जो कोर्स में एक्चुअली में fashion design नहीं है। ये कोर्स में कम्युनिकेशन डिजाइन और strategy and U X U I design का ही एक कॉम्बिनेशन है जिसमें एम डिजाइन करते हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें बहुत गड़बड़ कर देते हैं कि वो सोचते हैं कि मैंने नॉर्मल ग्रेजुएशन कर दिया और मुझे फैशन डिजाइनर बनना है तो मैं NIFT से एमडेस कर लेता हूं तो फैशन डिजाइनर बन जाऊंगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। एमडेस में fashion design है ही नहीं। तो ये मैंने बहुत सारी वीडियो ऑलरेडी बना के रखे हैं, पर फिर भी मैंने हर साल मुझे स्टूडेंट्स मिल जाते हैं एंड में कि जिनको ये बिल्कुल पता नहीं था कि एमडेस में fashion design नहीं होता। सो ये याद रखना, एमडेस में fashion design नहीं होता। अगर आपको फैशन से रिलेटेड ही कुछ करना है और आपने नॉर्मल ग्रेजुएशन किया है तो my advice will be to take M F M. एक तो एम एफ एम में सबसे ज्यादा सीट्स है और एम एफ एम एक फैशन मैनेजमेंट का कोर्स है, तो वो फिर भी आप एक फैशन इंडस्ट्री में रहोगे, सो वो ज्यादा बेटर कोर्स है आपके लिए अगर आप फैशन इंडस्ट्री में रहना चाहते हो। तो अब आते हैं कि पी एच डी तो बहुत सारे कोर्सेज आप कोई भी सब्जेक्ट लेके कर सकते हो और सी ई जो है वो उसमें बहुत कोर्सेज हैं, तो वो आपको बाद में चूज करना होता है। मास्टर्स के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए जो एग्जाम का पैटर्न कैसा है, बेसिकली जो एमडेस स्टूडेंट्स कर रहे हैं उनका जो कोर्स है वो कैट एंड गैट दोनों ही सिमिलर है बीडेस के तरह, तो उनको कैट एंड गैट दोनों देने हैं। लेकिन जो सेकंड पेपर है उसमें सिचुएशन टेस्ट नहीं होता, उसमें एक इंटरव्यू होता है। दूसरे जो स्टूडेंट्स हैं जो एम एफ एम और एम एफ टेक दे रहे हैं उनको सिर्फ गैट का एग्जाम देना होता है और उसके बाद वो एक जो इंटरव्यू है वो उनको देना ही है। जो सेकंड पेपर है, जो फर्स्ट पेपर अगर वो क्लियर करते हैं तो वो सेकंड पेपर में जाएंगे इंटरव्यू के लिए। सो पीआई है पर्सनल इंटरव्यू। पहले ग्रुप डिस्कशन भी होता था, लास्ट दो साल से उन्होंने ग्रुप डिस्कशन हटा दिया है और अब सिर्फ पीआई होता है। उसके अलावा जो बीएफ टेक के जो स्टूडेंट्स हैं उनको सिर्फ सिर्फ गैट का पेपर देना है, आपको और कोई पेपर नहीं देना है, सिर्फ एक गैट का पेपर देना है आपको। ना ही सेकंड पेपर में इंटरव्यू है, ना ही आपका सिचुएशन टेस्ट है, सो, सिर्फ गैट का पेपर है। सो, ये सारे एग्जाम का पैटर्न है। तो ये एग्जाम के पैटर्न के लिए आपको जो NIFT का इवन वेबसाइट है उसमें भी आप जाके देखेंगे सारे डिटेल्स वहां पर आपको अच्छे से दिए गए हैं। और हर साल एक प्रोस्पेक्टस आता है, वो प्रोस्पेक्टस आप अच्छे से पढ़िएगा, जैसे ही वो निकलता है तो वो उसमें और भी सारे डिटेल होते हैं, एक एक सेंटर का डिटेल होता है, एक एक कोर्स का डिटेल होता है, इवन सिलेबस होता है कि कौन सा कौन सा कोर्स में किस टाइप की चीजें आपको सिखाई जाती है। इसलिए प्रोस्पेक्टस पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप NIFT में जाना चाहते हैं तो उसमें आपको सारी डिटेल जानने चाहिए, तभी आप NIFT में जाइए। अब आते हैं फीस स्ट्रक्चर। फीस स्ट्रक्चर जो NIFT का है, क्योंकि ये सेमी गवर्नमेंट कॉलेज है NIFT, तो इस वजह से जो गवर्नमेंट का जो फीस रिलैक्सेशन गवर्नमेंट कॉलेजेस में होता है, जैसे आप कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज अगर जाते हैं तो आपको फीस बहुत काफी कम देना होता है, वो इसमें लागू नहीं होता है। और फीस अराउंड फोर लाख के करीब पर ईयर है NIFT की। तो बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि NIFT में बस घुसना है, वो ये नहीं देखते हैं कि फीस कितनी है कुछ भी। उसके बाद जब एग्जाम वो करके जब उनका एडमिशन होने रैंक आ जाता है, उस टाइम पे उनको पता चलता है अच्छा फीस इतनी सारी है। और जब फॉर्म भरने के टाइम पे जब काउंसलिंग होती है तो जैसे ही आपको सीट मिलता है, दो तीन दिन का सिर्फ टाइम मिलता है, आपको वो हाफ फीस पे करना होता है। जो फर्स्ट सेमेस्टर होता है, जो छह महीने का फीस आपको तुरंत पे करना होता है। तो इसलिए आपको फीस सोच समझ के ही फॉर्म भरना चाहिए, फीस देख के फॉर्म भरिए। दूसरा और एक चीज है जो मैंने बहुत बार नोटिस किया है, वो ये है कि जो भी कैटेगरी स्टूडेंट्स है वो ये सोचते हैं कि हमारा को तो सीट मिल गया और हमें एक्चुअली में फीस भी रिलैक्सेशन मिलेगा, स्कॉलरशिप मिल जाएगा, हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिल जाएगा, ये सोच के वो फॉर्म भर देते हैं। बट एक्चुअली में ये नहीं है। फर्स्ट ईयर में कोई स्कॉलरशिप नहीं होता है, सेकेंड ईयर में जाके आपको एक स्कॉलरशिप कॉन्टेस्ट टाइप का सार्थक का आपको बैठना पड़ता है। वहां पर बहुत लेवल क्रॉस करने के बाद ही आपको स्कॉलरशिप मिलता है, और वो भी सबको स्कॉलरशिप नहीं मिलता है, काफी कम बच्चों को स्कॉलरशिप मिलता है। तो आप स्कॉलरशिप के भरोसे भी ये मत फॉर्म भर दीजिएगा, it is not necessary कि स्कॉलरशिप मिलेगा ही। इसी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स सेकेंड ईयर में ड्रॉप करते हैं क्योंकि वो फीस पे नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उन्हें स्कॉलरशिप नहीं मिलता है, तो वो पे नहीं कर पा रहे, तो उन्होंने उसके भरोसे एडमिशन लिया होता है और इस वजह से उन्होंने उनका जो फर्स्ट ईयर का जो पैसा होता है वो भी उनका नुकसान हो जाता है। इसलिए जो जब भी आप NIFT का फॉर्म भरे तो ये सारी चीजें दिमाग में रखते हुए फॉर्म भरिएगा कि फीस बहुत बड़ा फैक्टर हो जाता है बाद में जाके कि आप ना भर पाए या कुछ नहीं कर पाए क्यों, तो बहुत प्रॉब्लम होता है। और ये सिर्फ एक फीस नहीं है, क्योंकि फीस के साथ साथ आपको बहुत सारी चीजें और भी देखनी होती है। सबसे इम्पोर्टेंट है हॉस्टल फीस, तो रहना खाना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसकी भी अलग से पैसे लगते हैं। उसके अलावा जो सामान आपको खरीदना पड़ता है उसका भी काफी खर्चा होता है, क्योंकि हर साल आपको अलग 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 चीजें खरीदनी होती है। स्पेशली जब आप लास्ट ईयर का जब कपड़े और ये सब का एक पूरा फैशन शो का जो तैयारी करते हैं उसमें बहुत काफी पैसा खर्चा होता है। आ, इस वजह से जो भी आप सोच रहे हो पहले से ही आप पैसे जमा करने की कोशिश करो, जो कि आप ये जो कोर्स करना चाहो तो आपको बाद में चल के जस्ट मनी की वजह से बाधा ना आए। तो ये बहुत सोच समझ के एडमिशन का आ, काम करिएगा। दूसरा ये है कि अगर किसी को पैसे की प्रॉब्लम है तो NIFT ना ज्वाइन करके आप दूसरे कॉलेज भी ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत सारे प्राइवेट कॉलेजेस हैं जिनमें फीस काफी कम है NIFT से, तो वहां पर भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर किसी को भी कुछ भी जानकारी और भी कॉलेजेस के बारे में चाहिए तो सिर्फ WhatsApp मैसेज कीजिए। WhatsApp मैसेज करके ही आप मेरे को अपना नाम, अपना स्टेट बता के आप अगर कोई भी चीज क्वेश्चन पूछेंगे तो मैं उसकी आंसर जरूर करूंगी। और अगर आपको एक फ्री काउंसलिंग भी चाहिए तो आप उसके लिए भी मुझे WhatsApp मैसेज कर सकते हैं। और ऑफ कोर्स हमारे को अगर ज्वाइन करना है क्लासेस के लिए तो आप मुझे WhatsApp मैसेज कर सकते हैं। मुझे लगता है ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है सारे स्टूडेंट्स के लिए, सो लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। और जो फर्स्ट टाइम इस चैनल में आया है do subscribe us. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye for today.